हेलो दोस्तों, कहते हैं एक जरा सा गलत डिसीज़न कभी कभी भारी पड़ सकता है। जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं भारत में बिकने वाली सेवन असुरक्षित कारों की, जिन गाड़ियों का माइलेज और डिज़ाइन बहुत अच्छा है, लुक वाइज देखने में भी बहुत अच्छी है और ये सब देखकर हम खरीद भी लेते हैं, पर इनसे होने वाले छोटे से भी एक्सीडेंट से बच पाना मुश्किल हो जाता है। तो दोस्तों, आइए इन गाड़ियों के बारे में जानने के लिए चलते हैं INFOGURU ABHISHEK के पास।
आप हैं INFOGURU ABHISHEK के साथ। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे भारत में सबसे ज़्यादा बिकने वाली गाड़ी के crash test की। जी हाँ दोस्तों, जब भी आप और हम गाड़ी खरीदने का प्लान करते हैं तो हम सबसे ज़्यादा ये देखते हैं कि उसका माइलेज कितना है या उसका सर्विस कॉस्ट क्या आती है। जी हाँ दोस्तों, हम बात करेंगे आज कि भारत में सबसे ज़्यादा बिकने वाली जो हम दमदार जिस गाड़ियों को बोलते हैं वो कितनी दमदार है। और दोस्तों, अगर आप मेरी बात माने तो मैं कभी भी आपको ये सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप इस तरह की जो दमदार गाड़ी कही जाने वाली है, जो असुरक्षित गाड़ियाँ हैं, तो मैं ये कहूँगा कि भूल कर भी ना खरीदें भारत में बिकने वाली ये कुछ असुरक्षित कारें। जी हाँ दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ABHISHEK और आप देख रहे हैं INFOGURU ABHISHEK चैनल। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी के आइकन पर भी क्लिक जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं वो कौन सी टॉप सेवन असुरक्षित कारें हैं जो हमें बिल्कुल भी खरीदनी नहीं चाहिए। जी हाँ दोस्तों, वो कौन सी असुरक्षित कारें हैं जिनको ncap रेटिंग में, जी हाँ global ncap रेटिंग में या तो दो रेटिंग मिली है, दो स्टार रेटिंग मिली है, या फिर वन स्टार रेटिंग मिली है, या फिर जीरो स्टार रेटिंग मिली है। लेकिन वो कौन सी असुरक्षित कारें हैं और वो टॉप सेवन असुरक्षित कारें हैं वो मैं आपको बताता हूं। दोस्तों, ये वो असुरक्षित कारें हैं जो बड़े क्या छोटे एक्सीडेंट में भी आपको बचा नहीं पाती है। लेकिन अगर हम बात करें फोर या फाइव स्टार रेटिंग की गाड़ी की तो वो तो वो किसी भी एक्सीडेंट में आपको ईजिली बचा लाते हैं। अगर हम बात करें ज़ीरो स्टार या वन स्टार या टू स्टार रेटिंग गाड़ियों की तो वहाँ पर तो आप ये उम्मीद पूरी तरह से छोड़ दीजिएगा। दोस्तों चलिए समय ना गवाते हुए आइए शुरू करते हैं रेटिंग का सिलसिला। दोस्तों सेवन नंबर पर हमने रखा है रेनो कंपनी की kwid कार को। जी हाँ दोस्तों, जो बहुत ही बेहतरीन लुक में आती है और अगर हम प्राइस की बात करें तो मार्केट में उसका प्राइस 4.7 लाख से 6 लाख तक आपको ईजिली मिल जाती है।
यहाँ हम बात कर रहे हैं African global NCAP rating car की। तो यहाँ इस बेहतरीन लुक वाली रेनो kwid की क्रैश टेस्टिंग रेटिंग आती है सिर्फ टू स्टार की। अब आपको हैरान तो होना ही था क्योंकि इसमें एडल्ट सेफ्टी रेटिंग के सिर्फ टू स्टार मिले हैं। इसमें चाइल्ड सेफ्टी एक्यूपेंसी की बात करें तो इसमें सिर्फ टू स्टार मिले हैं। globalncap के द्वारा दी गई रेटिंग इस बेहतरीन कार को बहुत ही पुअर सेफ्टी कार बना देती है।
हालांकि ये global crash test रेटिंग है जो अफ्रीकन crash test रेटिंग कही जाती है। जी हाँ दोस्तों, और ये भारत में बनाई गई गाड़ियों की crash test रेटिंग की रिपोर्ट देती है। जी हाँ दोस्तों, अगर हम kwid की बात करें तो kwid एक बेहतरीन लुक के साथ आती है, लेकिन वो सुरक्षित नहीं है। दोस्तों, अगर लुक के साथ आपको सेफ्टी भी ज़रूरी है तो रेनो kwid आपके लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। जी हाँ दोस्तों, ये बड़े एक्सीडेंट तो क्या, छोटे एक्सीडेंट में भी आपको बचा नहीं पाएगी। दोस्तों, अगर हम बेहतरीन लुक की बात करें तो रेनो kwid बेहतरीन लुक के साथ आती है, लेकिन अगर सुरक्षा के लहजे से बात की जाए तो मैं इसको बिल्कुल रेकमेंड नहीं करूंगा और ये सुरक्षा के लिहाज से बिल्कुल भी सेफ नहीं है। दोस्तों, अब बात करते हैं सिक्स नंबर पर कौन सी गाड़ी है जो सबसे ज़्यादा पुअर रेटिंग की है। दोस्तों, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं maruti suzuki की सबसे ज़्यादा बिकने वाली हैचबैक कार wagonr की। जी हाँ दोस्तों, अगर हम बात करें African global crash test rating की तो यहाँ पर इसको मिले हैं, इस कार को मिले हैं टू स्टार रेटिंग। जी हाँ दोस्तों, टू स्टार रेटिंग, जी हाँ दोस्तों, टू स्टार रेटिंग सुरक्षा के लिहाज में सबसे ज़्यादा पुअर माने जाते हैं, यानी कि सबसे ज़्यादा कम माने जाते हैं। दोस्तों, माइलेज और लुक को छोड़कर सेफ्टी के लिहाज से अगर इस कार को देखा जाए तो ये कार आपके लिए बिल्कुल भी सही नहीं है, यानी कि ये कार खरीदने लायक नहीं है। दोस्तों, अगर आप ये गाड़ी अभी खरीदने का प्लान कर रहे हैं तो ये गाड़ी बिल्कुल भी आपके लिए सेफ नहीं है।
अगर हम बात करें global NCAP सेफ्टी रेटिंग की तो wagonr भी टू स्टार रेटिंग में आती है और चाइल्ड ऑक्यूपेंसी सेफ्टी रेटिंग में भी इसको केवल टू स्टार मिले हैं, यानी kwid की तरह wagonr भी टू स्टार रेटिंग में एक unsafe गाड़ी है। ये बड़े तो क्या छोटे एक्सीडेंट में भी काफ़ी रिस्की होती है। प्राइस की अगर बात करें तो ये कार आपको साढ़े पाँच लाख से साढ़े सात लाख में एक्स शोरूम रेट में आराम से मिल जाती है। 2019 में globalncap में इसको टू स्टार रेटिंग मिली थी। 2019 के बाद maruti suzuki ने 2022 में crash test इसीलिए नहीं कराया था क्योंकि वे कहीं ना कहीं जानते थे इसको इस बार भी खराब रेटिंग मिल सकती है।
दोस्तों, अब हम बात करते हैं फाइव नंबर की, यानी कि पाँचवें नंबर की पुअर रेटिंग कार की। जी हाँ दोस्तों, जो आपके लिए बिल्कुल भी सेफ नहीं है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं हुंडई की I10 neos car की। जी हाँ दोस्तों, जो बहुत ही शानदार फीचर्स और लुक के साथ आती है। अगर हम बात करें African global crash test rating की तो यहाँ पर इसको गाड़ी को बहुत ही कम स्टार मिले हैं।
globalncap रेटिंग में जो इस कार को रेटिंग दी गई है, इसमें भी इसे पुअर रेटिंग हासिल हुई है। इसको भी टू स्टार की सेफ्टी रेटिंग मिली है। इसको एडल्ट सेफ्टी रेटिंग में भी टू स्टार सेफ्टी रेटिंग मिली है और चाइल्ड ऑक्यूपेंसी में भी इसे टू स्टार सेफ्टी रेटिंग मिली है, जो सुरक्षा के हिसाब से बिल्कुल भी सेफ नहीं है। प्राइस की अगर हम बात करें तो ये साढ़े पाँच लाख से साढ़े आठ लाख एक्स शोरूम प्राइस में मिल जाती है। प्राइस के साथ सेफ्टी पर हुंडई ध्यान नहीं दे पा रही है। अगर आप बेहतरीन लुक और फीचर्स से ज़्यादा आप सेफ्टी पर ध्यान देते हैं तो आपको I10 neos का ख्याल अपने दिमाग से निकाल देना चाहिए, क्योंकि यह एक असुरक्षित कार है। नवंबर 2020 में इसका crash test हुआ था, जिसमें इसको टू स्टार रेटिंग मिली थी।
लेकिन अगर इसके लुक और फीचर्स की बात की जाए तो यहाँ पर लोग इसके लुक और फीचर्स को देखकर बड़ी संख्या में लोग इसको, इस कार को खरीद रहे हैं। और अगर हम इसकी बात करें तो ये सुरक्षा के लिहाज से ये बिल्कुल भी सही नहीं है। अगर आप अब इस गाड़ी का लेने का प्लान कर रहे हैं तो ये गाड़ी आपके लिए बिल्कुल भी सेफ नहीं है। दोस्तों अब बात करते हैं फोर्थ नंबर की पुअर रेटिंग कार की। जी हाँ दोस्तों, वो इंडिया में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और सबसे ज़्यादा बिकने वाली है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं maruti suzuki की swift कार की। अगर हम इस कार की बात करें तो यहाँ पर जो अफ्रीकन ncap रेटिंग है वहाँ पर इसको सिर्फ वन स्टार वन स्टार की वजह से ये कार किसी भी सूरत में सुरक्षित नहीं है।
ये कार एडल्ट सेफ्टी रेटिंग में एक स्टार लाई है और चाइल्ड सेफ्टी रेटिंग में भी एक स्टार लाई है। अब रेटिंग से ही आप अंदाज़ा लगा सकते हैं ये कार आपके लिए कितनी सेफ़ है। माइलेज ही मायने नहीं रखता, सेफ्टी भी मायने रखती है।
यानी 10 लाख रुपए खर्च करने के बाद भी ये गाड़ी पैसेंजर को नहीं बचा पाती तो इस कार को खरीदने का क्या फ़ायदा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस कार को खरीदने के लिए जा रहे हैं तो सबसे पहले ये video जरूर दें। दोस्तों अब बात करते हैं थर्ड नंबर पर पुअर रेटिंग कार की। जी हाँ दोस्तों, वो भी maruti suzuki की है, जिस गाड़ी का नाम है इको।
प्राइस की बात करें तो ये कार पाँच लाख से साढ़े छः लाख एक्स शोरूम प्राइस में मिल जाती है। हालांकि global NCAP safety test rating में इसको एयर बैग के साथ ज़ीरो स्टार रेटिंग मिली थी, यानी adult safety rating zero star और child safety rating two star की आई थी। कह सकते हैं कि ये कार आपके लिए बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं रहने वाली है। सात लोगों के साथ ज़ीरो रेटिंग कार में जाना कितना खतरनाक हो सकता है, इसका आप अंदाज़ा लगा सकते हैं।
दोस्तों प्राइस की अगर बात करें तो इको गाड़ी अगर हम एक्स शोरूम की बात करें तो ये 5 लाख से साढ़े छः लाख रुपए मार्केट में एक्स शोरूम में आपको मिल जाएगी। maruti को सेफ्टी रेटिंग ध्यान में रखकर ही गाड़ी को मार्केट में उतारना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि छोटे बड़े एक्सीडेंट्स में ये गाड़ी पैसेंजर्स को बचाने लायक स्थिति में नहीं हो। दोस्तों अब बात करते हैं सेकंड नंबर की पुअर रेटिंग कार की। जी हाँ दोस्तों, वो भी maruti suzuki की है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं maruti suzuki की इग्निस। दोस्तों अगर आप भी maruti suzuki की इग्निस गाड़ी खरीदने का प्लान कर रहे हैं तो अपने दिल से इस कार को खरीदने का प्लान निकाल दीजिए,
क्योंकि ये कार भी वन स्टार सेफ्टी रेटिंग में आती है। 2022 में इसका ग्लोबल ncap test हुआ था, जहां इसने वन स्टार एडल्ट सेफ्टी और child occupancy zero star rating इस कार ने हासिल किए थे। अब देखिए, बड़ों के साथ यहाँ बच्चे भी इस कार में सेफ नहीं हैं। प्राइस की अगर बात करें तो ये साढ़े पाँच लाख से साढ़े सात लाख में बड़े प्राइस सेगमेंट में मिलती है। इस इस बड़े प्राइस सेगमेंट में इतनी पुअर सेफ्टी रेटिंग कार बिल्कुल भी ख़रीदना सही नहीं।
दोस्तों अगर आपके लिए सुरक्षा पहली है तो अपने दिमाग से इग्निस को बिल्कुल निकाल दीजिए, क्योंकि इग्निस जो है वो बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है, क्योंकि ncap रेटिंग ने इसको बहुत ही पुअर रेटिंग दी है। जी हाँ दोस्तों, और सबसे बड़ी बात यह है कि बड़े तो क्या छोटे एक्सीडेंट में भी ये पैसेंजर्स को नहीं बचा पाती है। और अगर हम बात करें इस प्राइस रेंज की। दोस्तों अगर आपको इस प्राइस रेंज में जाना ही है तो आप tata tiago ले लो, क्योंकि tiago इस प्राइस रेंज में बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन है। दोस्तों अब हम बात करते हैं भारत की सबसे असुरक्षित कार की। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं इंडिया की सबसे unsafe car की, वो है maruti suzuki की s-presso।
जी हाँ।
जी हाँ दोस्तों, s-presso आप जानते ही हैं और यहाँ पर ncap ने इसको बहुत ही पुअर रेटिंग दी है। यहाँ पर जो maruti suzuki की जो s-presso है वो unsafe car में इस लिस्ट में नंबर वन पर आ गई है।
2022 में इसका सेकंड crash test हुआ था। 2020 में पहला crash test में ज़ीरो स्टार रेटिंग मिली थी। चाइल्ड ऑक्यूपेंसी में इसे टू स्टार रेटिंग मिली थी। 2022 में दोबारा जब globalncap की crash test हुआ तो एडल्ट में तो एक स्टार ले आई, पर चाइल्ड ऑक्यूपेंसी में इसको पुअर स्टार यानी ज़ीरो रेटिंग हासिल हुई। इसमें बेहतरीन लुक, एक्सयूवी की तरह फीचर्स देकर के भी इसकी सेफ्टी पूरी तरह से unsafe है। प्राइस की अगर बात करें तो साढ़े चार लाख से छः लाख एक्स शोरूम प्राइस में आसानी से मिल जाती है।
दोस्तों मेरा एक सजेशन है कि आप अपना बजट थोड़ा सा बढ़ा लें, लेकिन इस तरह की unsafe car ना खरीदें। जी हाँ दोस्तों, अपने मेहनत के पैसे से आप कम से कम एक सेफ car तो लें। जी हाँ दोस्तों, अगर हम बात करें ज़ीरो रेटिंग, वन रेटिंग या टू रेटिंग की, तो मैं ये कहता हूँ कि आपको थोड़ा सा बजट और बढ़ाना है। ज़ीरो स्टार या वन स्टार कार ना खरीद कर कम से कम फोर या फाइव स्टार कार तो कम से कम आपको खरीदनी चाहिए। इसके लिए आपको बजट थोड़ा सा बढ़ाना चाहिए। अगर आपकी लिस्ट में भी ये unsafe car हैं तो जल्दी से इन कारों को अपनी लिस्ट से हटा दीजिए। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आज मैंने आपको दिखाया unsafe car और उनकी रेटिंग। दोस्तों कैसी लगी आपको ये video, मुझे इंतजार रहेगा आपके कमेंट्स का। और साथ में चलते चलते अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में घंटी के आइकन पर भी क्लिक जरूर कर दीजिएगा।